नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। और आज की इस वीडियो में बात की जाएंगी आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक करने के बारे में। तो अगर अभी तक आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूं कि आज है 31 मार्च 2021, जो कि आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक करने की आखिरी तारीख है। इसके बाद यानी कि 1 अप्रैल से हो सकता है सरकार आपको एक हज़ार रुपये तक का जुर्माना लगा दे इनको लिंक ना करने पर। तो अगर आपने आधार कार्ड और पैन कार्ड को लिंक नहीं किया है तो आप घर बैठे 2 मिनट के अंदर कर सकते हो, कोई लंबा प्रोसेस जो है नहीं है। तो इसको करने के लिए आपको सबसे पहले गूगल खोलना है और उस पर सर्च कर लेना है आपको Aadhaar card PAN card link. जैसे ही आप सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट ओपन होके आएगी नीचे, जो कि है आपकी W W W one dot income tax India e filing dot government dot in. और यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है link Aadhaar income tax return. तो इस वाली वेबसाइट पर आपको जाना है। तो जैसे ही ये वेबसाइट ओपन होकर आएगी आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो लिंक आधार और उसके नीचे लिखा हुआ है click here to view the status if you have already submitted link Aadhaar request. तो अगर आपको पता करना है कि आपका आधार कार्ड या पैन कार्ड लिंक है या नहीं है तो इस लिंक पे आप क्लिक करोगे। हो सकता है आपने कहीं से लिंक करवाया हो या आपने पहले लिंक किया हो तो वो लिंक हो चुका है या नहीं हुआ है, इसके लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है। और जैसे आप क्लिक करोगे तो लिंक आधार स्टेटस आएगा। उस पर आप पहले वाले बॉक्स में यहाँ पे आप अपना पैन कार्ड का नंबर डालोगे और दूसरे वाले बॉक्स में आप आधार कार्ड का नंबर डाल दोगे और उसके बाद व्यू लिंक आधार स्टेटस पे आप क्लिक करोगे और ये यहाँ पर आपका स्टेटस जो है शो हो जाएगा कि आपका जो है लिंक है या नहीं है। चलिए बात कर लेते हैं फिर से बैक पेज की। तो यहाँ पे आपको पहले वाले बॉक्स में डालना है, आप देख सकते हो 3 बॉक्स हैं। पहले वाले बॉक्स में आपको आधार का पैन कार्ड का नंबर डालना है, जैसे उसमें दिया है तो बड़ा बड़ा होता है यानी कैपिटल लेटर्स में होता है। For example J I P O जो भी आपका पैन कार्ड का नंबर हो वो आप डाल देना यहाँ पर। उसके बाद आपको आधार कार्ड नंबर डालने का ऑप्शन आएगा तो आप आधार कार्ड का नंबर आप डाल देना, जो भी आपका आधार कार्ड का नंबर हो। मैं यहाँ पे ऐसे ही डाल देता हूँ, लेकिन कोई बड़ा प्रोसेस नहीं है, काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, इसलिए मैं आपको जो है करके नहीं बता रहा हूँ। बस सिंपल सा आधार कार्ड नंबर डालिए, पैन कार्ड नंबर डालिए और ये लिंक हो जाते हैं। और यहाँ पे आधार कार्ड में से सेम टू सेम आप अपना नाम डालना है, स्पेलिंग वगैरह छोटी बड़ी जो जैसे हैं जहाँ पर स्पेस है वही डालना और एक भी जो है गलती मत करना। अगर कुमार है तो कुमार डालना और कुमारा है तो कुमारा डालना, इंग्लिश में आप इसको टाइप कर लेना, ठीक है। तो आपने आधार कार्ड नंबर डाल दिया, पैन कार्ड नंबर डाल दिया, नेम डाल दिया। अब तीसरा कॉलम है कि अगर आपके आधार कार्ड में सिर्फ जन्म की साल लिखी हुई है या जन्म की, जन्म की ईयर लिखी हुई है, जैसे कि 1990, 1992, महीने और डेट नहीं लिखे हैं तो इस पर आप क्लिक कर देना, I have only year of birth in Aadhaar, और अदरवाइज़ आपको नीचे वाले पर टिक कर देना है।
नीचे वाले पे तो आपको टिक करना ही करना है, चाहे आपके में जन्म तिथि पूरी हो या सिर्फ साल ही साल दी हो, है ना। यहाँ पर लिखा है I agree to validate my Aadhaar detail with U I D A I, तो इस पर आपको टिक कर देना है। और उसके बाद यहाँ पे इमेज में जो कैप्चा कोड है जो कि आप चेंज होता हुआ देख रहे होंगे, वो आपको यहाँ पे नीचे वाले बॉक्स में सेम टू सेम डाल देना है। बड़ा है तो बड़ा है, छोटा है तो छोटा है। और इसको डालने के बाद ये सबके लिए अलग अलग आएगा। इसको डालने के बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट ओटीपी वाला ऑप्शन है, तो इस पर आपको कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पर लिंक आधार पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने यहाँ पर <clears throat> ऊपर की तरफ एक पट्टी बन के आएगी जिस पर लिखा हुआ होगा कि your request has been successfully taken. तो यहाँ पे आपकी जो रिक्वेस्ट ले ली जाएगी उनको लिंक करने के लिए, और इनको लिंक होने में तीन से चार दिन का समय लगता है। तो उसको आप चेक कैसे करोगे लिंक हुआ है या नहीं हुआ है, तो आपको फिर से यहीं पे जाना है, क्लिक here वाली जो टैब है आप देख सकते हो ये वाली, इस पर आपको जाना है। Click here to view the status of your Aadhaar card and PAN card PAN card link. तो इस पर आप आओगे तो लिंक आधार स्टेटस पे आपको फिर से पैन कार्ड नंबर डालना है और आधार कार्ड का नंबर डालना है और यहाँ पे view link Aadhaar status check करना है। अगर आपका ये लिंक हो गया होगा तो लिखा आ जाएगा कि your your Aadhaar card and PAN card is already link, और अगर नहीं हुआ होगा तो अंडर प्रोसेस होगा तो अंडर प्रोसेस आ जाएगा, यानी कि आपने रिक्वेस्ट डाल दी है और ये जो है अभी तक लिंक नहीं हो पाया है, तो ऐसा भी यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। तो अभी तक सारे डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। और उसके अलावा अगर आपको फिर भी कोई समस्या है तो मुझे कमेंट करके बता देना, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना तथा साथ में आने वाले बेल बटन को भी दबा देना। और किस टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं वो मुझे ज़रूर से बता देना। मिलते हैं आप सभी से नई वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.